इस वीडियो में आज हम फिफ्थ general election को डीपली पढ़ेंगे, जो कि हमारा चैप्टर है पार्टी सिस्टम in India. आज हमने जो लास्ट वीडियो में इस चीज़ को डिस्कस किया था कि किस तरह से कांग्रेस जो थी वो अपनी पॉपुलैरिटी को, अपनी पावर को, अपने स्टेटस को लूज़ कर गई थी, मतलब उसने अपनी पॉपुलैरिटी को थोड़ा कम किया था और उसकी पावर जो थी वो लगातार लॉस्ट हो रही थी, वो डूब रही थी, उसका डोमिनेंस ख़त्म हो रहा था। ये सारी चीज़ हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस करी थी और उस वीडियो में हमने फोर्थ general election को देखा था। तो फोर्थ general election के जो रिजल्ट आए थे उससे हमें ये प्रूव हो गया था कि कांग्रेस का वो डोमिनेट, वो डोमिनेंस नहीं रहा जो उसका पहले कभी था। अब हम यहाँ पर उसी वीडियो को कंटिन्यू रखते हुए फिफ्थ general election के बैकग्राउंड में देखेंगे कि किस तरह से कांग्रेस ने अपनी पावर को, अपने स्टेटस को रीस्टोर किया था। तो रीस्टोर में हम बात ये कर रहे थे कि उसने अपनी पावर को लूज करा, तभी उसने अपनी पावर को वापस से लिया, वापस से गेन किया। तो उसने गेन कौन से general election में किया था? तो यहाँ पर हम इसी general election को पढ़ रहे हैं, वो है फिफ्थ general election जो 1971 में हुआ था। इससे पहले फोर्थ general election में कांग्रेस ही जीती थी, लेकिन वो इतनी मेजोरिटी से ना जीतकर जस्ट वो पास हुई थी। तो यहाँ पर हमें ये देखना है कि फिफ्थ general election में किस तरह से कांग्रेस वापस पूरे अपने एक मेजोरिटी से आई थी। इससे पहले हमें ये देखना है कि किस तरह से फोर्थ general election के बाद इंदिरा गांधी की गवर्नमेंट ने ऐसा काम किया कि उसकी पॉपुलैरिटी फिफ्थ general election तक आते आते बढ़ गई। तो फोर्थ general election का जो टेन्योर था वो 1967 से 72 के बीच तक रहा था, उसे फोर्थ तक ये वाला टेन्योर अपना कंप्लीट करना था। तो इस टाइम पीरियड में ऐसा क्या हुआ कि कांग्रेस की पॉपुलैरिटी वापस से बढ़ गई? तो यहाँ पर हमें ध्यान देना है, सबसे पहले हमें जो बात करनी है वो ये है कि 67 और 72 के बीच में सबसे पहले जो डिस्प्यूट्स राइज हुए थे वो किस किस के बीच में थे? वो थे सिंडिकेट और सिंडिकेट वर्सेस अगर हम बात करें तो वो है इंदिरा गांधी।
ठीक है, यहाँ पर सिंडिकेट और इंदिरा गांधी के बीच वापस से एक डिस्प्यूट्स जो थे वो लगातार बढ़ने लगे। इससे पहले जब उसने 67 का एक साल कंप्लीट किया था इंदिरा गांधी ने, डिस्प्यूट तभी से ही स्टार्ट हो गए थे, लेकिन जीतने के बाद पाँच साल काम करना इंदिरा गांधी का बहुत ही मुश्किल था सिंडिकेट के साथ। क्यों? क्योंकि सिंडिकेट हर बात में इंदिरा गांधी के इंटरफेयर कर रही थी, उसको फ्रीली डिसीजन लेने नहीं दिया जा रहा था। इसलिए इंदिरा गांधी जो थी वो सिंडिकेट से फ्रीडम चाहती थी। और ये बात मुझे बार बार ना बतानी पड़े कि सिंडिकेट जो है वो कांग्रेस के वो प्रोमिनेंट, वो ओल्ड लीडर्स है जिन्होंने कि कभी नेहरू के साथ और इंडिया के मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया था। बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस होल्डर ये लीडर्स माने जाते थे। इनकी इंदिरा गांधी से नहीं बन रही थी। उसका मेन रीज़न ये था कि इंदिरा गांधी अपना जो एटीट्यूड था, अपनी जो पर्सनैलिटी थी, वो नेहरू की तरह करना चाहती थी। और वो ये चाहती थी कि कांग्रेस की जो पॉपुलैरिटी है, वो वापस वो ही आए जैसे कि फ़र्स्ट थ्री general election में थी। ये बात तो सिंडिकेट भी चाहती थी कि कांग्रेस की पॉपुलैरिटी बढ़े, लेकिन सिंडिकेट ये नहीं चाहती थी कि इंदिरा गांधी जो है, वो नेहरू की तरह अपने आप को रिप्रेजेंट करे। वो उसको उस तरह से फ्रीली नहीं छोड़ना चाह मतलब छोड़ना चाह रही थी, क्योंकि उनको लगता था अगर इंदिरा गांधी अपनी मोनोपोली चलाएगी तो सिंडिकेट का अपना कोई वजूद नहीं रहेगा, वो किस तरह से उस पर मोनोपोली कर पाएँगे, अपना एडमिनिस्ट्रेशन वो कैसे चला पाएँगे, क्योंकि वो ये चाहते थे कि इंदिरा गांधी उनके इशारों पर चले। यहाँ पर इंदिरा गांधी उनके साथ चलना नहीं चाहती थी। इसी के साथ इंदिरा गांधी ने एक अपना प्रोग्राम आ, मतलब उनको इंट्रोड्यूस करवाया जिसको बोला गया ten points programme. Ten points programme में कुछ ऐसी आ, दस प्रोग्राम्स थे जो कि सिंडिकेट को बिल्कुल भी पसंद नहीं थे, जबकि इंदिरा गांधी ये चाहती थी कि फोर्थ general election में जीतने के बाद 67 में ये टेन पॉइंट्स प्रोग्राम जो थे ये इम्प्लीमेंट हो जाए। अब इन प्रोग्राम्स में ऐसी क्या बातें थी जो कि सिंडिकेट नहीं चाहती थी, उसमें अगर हम दस बातों को ना करके मेन मेन बातें लेंगे तो उसमें फ़र्स्ट चीज आएगी लैंड रिफॉर्म्स। यहाँ पर इंदिरा गांधी ये चाहती थी कि हमारे इंडिया की जो लैंड है उनमें कुछ सुधार किए जाए। सुधार कैसे किए जाए? जैसे कि हमारे यहाँ की जितनी भी ज़मीनें हैं, जितनी भी लैंड है, वो ज़्यादातर किसी जमींदार के अंडर में है। तो वो ये चाहती थी इस जमींदारी सिस्टम को ही हटाया जाए, जमींदार का जो टाइटल है उसको हटाया जाए, लैंड को रीडिस्ट्रीब्यूट किया जाए, जो पीजेंट 40 साल से एक ही लैंड पर काम कर रही है, वो लैंड उसी के नाम पर की जाए। और जिस तरह से लोन देना, उनको टॉर्चर करना, एक्सप्लॉइट करना जो जमींदार करते थे, ऐसे काम करने के लिए उन पर बैन होना चाहिए। दूसरा, वो ये चाहती थी कि जो छोटे छोटे प्लॉट्स है हर एक पीजेंट के, अगर सारे पीजेंट उन प्लॉट को मिलाकर उन्हें कंसोलिडेट कर ले और उसके बाद उस पर एग्रीकल्चर करे और जो भी प्रोडक्शन और बेनिफिट आए उनको वापस में बांट ले। इस तरह से लैंड का कंसोलिडेशन अगर होगा तो प्रोडक्शन क्या होगा, ज़्यादा होगा, वो ये चाह रही थी। इसके बाद उनका सेकंड जो था वो था नेक्स्ट स्टेप बैंक को नेशनलाइज करना। नेशनलाइज का मतलब होता है कि उसको एक गवर्नमेंट के गवर्नमेंट के अंडर में आ, मतलब काम करना। सारे के सारे बैंक जो होंगे वो गवर्नमेंट के अंडर में काम करेंगे, जिससे गवर्नमेंट को रेवेन्यू आएगा और उनके पास में पैसा भी कलेक्ट रहेगा। तीसरी जो चीज थी वो ये थी कि अब उनकी पार्टी मेनली किसके लिए काम करना चाहती थी, लेफ्ट विंग के, यानी पुअर्स की। वो ये चाहती थी पुअर्स को साथ में लेकर चलना, पुअर्स की प्रॉब्लम को सुनना, पुअर्स के लिए प्रोग्राम्स बनाना, ये सारी चीजें इंदिरा गांधी लॉन्च करना चाह रही थी 67 के बाद। और लास्ट जो मेन चीज थी वो थी प्रीवी पर्स। प्रीवी पर्स एक ऐसे राइट्स थे जो कि किनको दिए गए थे, राजाओं को दिए गए थे। कब दिए गए थे? जब पटेल ने राजाओं को मनाने के लिए उन प्रिंसली स्टेट को इंडिया में मर्ज करने के लिए एक डॉक्यूमेंट पर साइन करवाने के बाद उनको ये राइट्स दिए जाते थे जिनको प्रीवी पर्स कहा जाता था। यहाँ पर आते आते इंदिरा गांधी को ये दिए गए बेनिफिट्स जो कि गवर्नमेंट के थ्रू राजाओं को दिए जा रहे थे, उनको पेंशन दी जा रही थी, उनके डेली जो एक्सपेंसेस थे, जो खर्चे थे वो भी आ, मतलब जो गवर्नमेंट है वो ही उठा रही थी, उनको जो पैलेस दिए जा रहे थे, पैलेस में जो भी फैसिलिटीज थी वो भी प्रोवाइड हो रही थी। ये सारी चीज़ें इंदिरा गांधी को पसंद नहीं आ रही थी, इसलिए वो चाह रही थी कि इस प्रीवी पर्स को क्या किया जाए, रिमूव किया जाए। तो ये कुछ प्रोग्राम्स ऐसे थे जिन पर सिंडिकेट बिल्कुल भी एग्री नहीं कर रही थी, लेकिन इंदिरा गांधी ये चाहती थी कि इनको जल्द से जल्द इम्प्लीमेंट किया जाए। यहाँ पर सिंडिकेट और इंदिरा गांधी की काफी क्या हुई, मतलब बहुत ज्यादा डिस्प्यूट हुआ, लेकिन इन सारी बातों के लिए जो भी डिस्प्यूट्स हुआ था वो इंटरनल था। ये कुछ कुछ बातें अपोजिशन पार्टी के थ्रू जनता के पास जा रही थी कि इंदिरा गांधी की सिंडिकेट से नहीं बन रही है या सिंडिकेट इंदिरा गांधी को टॉर्चर कर रही है। कुछ ऐसी चीज है जो इंदिरा गांधी लॉन्च करना चाहती है लेकिन सिंडिकेट को वो चीजें पसंद नहीं है। लेकिन ये बातें जो भी थी ये इंटरनली थी और यहाँ पर जो डिस्प्यूट हो रहा था वो भी इंटरनली ही हो रहा था।
इसके बाद हम एक ऐसा इंसिडेंट डिस्क्राइब करते हैं जिसमें कि इन दोनों का डिस्प्यूट्स जो था वो ओपनली मतलब जनता के सामने आया और इन्होंने खुद एग्री किया कि हम दोनों में लड़ाई है, इसलिए हम कांग्रेस को क्या कर रहे हैं, स्प्लिट कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है, स्प्लिट ऑफ कांग्रेस इन 1969। ये इंसिडेंट आपको ध्यान में और लर्न करना है कि कांग्रेस जो थी वो 1969 में क्या हो गई थी, स्प्लिट हो गई थी, मीन्स वो डिवाइड हो गई थी। अब वो डिवाइड हुई तो इसका मतलब है एक पार्टी इंदिरा गांधी की बनी और एक पार्टी सिंडिकेट की बनी। तो यहाँ पर लड़ाई तो उनकी 67 से पहले ही स्टार्ट हो गई थी, उसके बाद 10 पॉइंट्स प्रोग्राम को लेकर 69 तक ये लड़ाई चलती रही, लेकिन ये सारी लड़ाई ये सारे डिस्प्यूट्स कॉन्फ्लिक्ट इंटरनली थे। अभी पब्लिकली ये नहीं कहा गया था ना गांधी की तरफ से ना सिंडिकेट की तरफ से कि हम दोनों में कुछ लड़ाई है, लेकिन ये जो डिस्प्यूट है ये कौन से इंसिडेंट के बाद सामने आ गया कि हाँ ये दोनों जो है अब आपस में साथ में नहीं रह सकते। ये इंसिडेंट 1969 का था जब इंडिया में Presidential election हुए थे। Presidential election का मतलब है कि उस समय कौन सा प्रेसिडेंट था जिसका कि टेन्योर जो था वो कंप्लीट हो गया था, वो थे जाकिर हुसैन, जिनका टेन्योर जो था वो कंप्लीट हो गया था और उनके आ, मतलब टेन्योर कंप्लीट होने के बाद ही इलेक्शन हो रहे थे। यहाँ पर मेन जो प्रॉब्लम थी वो प्रॉब्लम ये थी कि कांग्रेस जो थी वो अपनी तरफ से कौन से कैंडिडेट को प्रेसिडेंट के लिए इलेक्ट या नॉमिनेट करना चाहती थी, वो थे संजीव रेड्डी। ठीक है, लेकिन संजीव रेड्डी को जैसा कि इंदिरा गांधी पसंद नहीं करती थी, इंदिरा गांधी और संजीव रेड्डी की इतनी नहीं बनती थी, इसीलिए सिंडिकेट ने संजीव रेड्डी को कांग्रेस की तरफ से एज अ कैंडिडेट किसके लिए, प्रेसिडेंट के लिए स्टैंड करवाया था। तो यहाँ पर इंदिरा गांधी ने जब सिंडिकेट को मना करा कि संजीव रेड्डी के अलावा आप किसी और को candidate as a candidate nominate कर दो, तो उन्होंने मना कर दिया। जैसे ही उन्होंने मना करा तो यहाँ पर इंदिरा गांधी को सही नहीं लगा और इंदिरा गांधी ने एक दूसरे कैंडिडेट को इंडिपेंडेंट खड़ा होने के लिए मोटिवेट किया। वो कौन थे? वो थे वीवी गिरी। वीवी गिरी को जब उन्होंने मोटिवेट किया तो यहाँ पर कांग्रेस जो थी वो दो ग्रुप में बट गई। एक ग्रुप जो गांधी को सपोर्ट कर रहा था, दूसरा ग्रुप जो सिंडिकेट को सपोर्ट कर रहा था। जो गांधी को सपोर्ट कर रहा था वो ये चाहता था कि वीवी गिरी को वो वोट देकर उसको क्या करेंगे, विनर डिक्लेयर करेंगे। तो यहाँ पर जब इलेक्शन हुए और इलेक्शन होने के बाद जब रिजल्ट आया तो रिजल्ट में अपने आप पता चल गया कि वोट जो है वो इंदिरा गांधी के सपोर्टर ने किसको दिए हैं, वीवी गिरी को दिए हैं, और बाकी जो सिंडिकेट के सपोर्टर थे उन्होंने सारे वोट किसको दिए, संजीव रेड्डी को दिए। लेकिन इलेक्शन में नेक्स्ट जो प्रेसिडेंट बने वो कौन बने, वो वीवी गिरी बने। जैसे वीवी गिरी बने तो कांग्रेस के जो एक प्रेसिडेंट थे, जो अध्यक्ष थे, जिनका नाम था निजलिंगप्पा, ठीक है, निजलिंगप्पा को इस बात का गुस्सा आया और उनको लगा कि जब इंदिरा गांधी कांग्रेस की ही नहीं मान रही है तो इसे कांग्रेस में रहने का कोई हक नहीं है, और निजलिंगप्पा ने इंदिरा गांधी को कांग्रेस से एग्जिट कर दिया। जैसे ही उसको एग्जिट किया गया इंदिरा गांधी को, तो इंदिरा गांधी ने अपनी एक नई पार्टी बना ली जिसको बोला गया कांग्रेस आर, ठीक है। सिंडिकेट कहती थी हमारी ओरिजिनल पार्टी है जिसको हम कहेंगे कांग्रेस ओ। इस तरह से 1969 में कांग्रेस जो थी वो दो पार्ट में डिवाइड हो गई, एक ओ में और एक आर में। आर इंदिरा गांधी की थी, जबकि ओ जो थी वो ओरिजिनल पार्टी थी। It means उसमें कौन थे, सिंडिकेट थे, ठीक है। अब क्या हुआ कि फोर्थ general election में जब इंदिरा गांधी जीती थी और उसको अपना टेन्योर 72 में कंप्लीट करना था, लेकिन इससे पहले कांग्रेस दो पार्ट में डिवाइड हो गई, लड़ाई इतनी ज्यादा बढ़ गई इस इंसिडेंट के बाद, तो कांग्रेस आर में जो एमपी आए वो सिर्फ इंदिरा गांधी के सपोर्टर थे, बाकी एमपी जो थे जिसने कि सरकार में सपोर्ट कर रखा था वो तो सिंडिकेट में ही रह गए, यानी कांग्रेस ओ में रह गए। तो इंदिरा गांधी की जो कांग्रेस आर थी ये किसमें आ गई, माइनॉरिटी में आ गई, इनके पास में पूरा बहुमत नहीं था कि ये सरकार चला ले। तो उसी समय इलेक्शन हो जाते अगर कांग्रेस आर को सपोर्ट नहीं मिलता। तो यहाँ पर कांग्रेस आर को सपोर्ट किसका मिला था, सीपीआई का। सीपीआई के एमपीज ने कांग्रेस आर को सपोर्ट करा और सपोर्ट मिलते ही कांग्रेस आर ने यानी इंदिरा गांधी ने अपना ये टेन्योर कंप्लीट किया। नहीं तो उसी समय हमारे यहाँ पर फिफ्थ general election होने तय थे, लेकिन यहाँ पर सीपीआई ने जैसे ही इसको सपोर्ट किया कांग्रेस आर को अपना बहुमत मिल गया और उन्होंने अपना आगे का टेन्योर कंप्लीट करा। टेन्योर कंप्लीट तो 72 में होना था, लेकिन इससे पहले कांग्रेस आर ने मीन्स इंदिरा गांधी ने अपने जो इलेक्शन थे वो एक साल पहले, यानी जो general election थे लोकसभा के, वो 71 में ही डिक्लेयर प्रेसिडेंट से करवा दिए। प्रेसिडेंट तो वीवी गिरी थे ही। तो यहाँ पर मिड टर्म इलेक्शन इनको इसीलिए कहा जाता है क्योंकि ये जो बोल्ड स्टेप लिया था वो किसने लिया था, इंदिरा गांधी ने लिया था कि एक साल पहले इलेक्शन होंगे, इसीलिए फिफ्थ general election को क्या बोलते हैं, मिड टर्म इलेक्शन बोलते हैं।
अब मिड टर्म इलेक्शन जब डिक्लेयर हुए 1971 में तो सबने अपनी तैयारी करनी शुरू कर दी। कांग्रेस ओ ने करनी शुरू कर दी, कांग्रेस आर ने अपना कोएलिशन सीपीआई से बना लिया और उसने अपनी तैयारी करनी शुरू कर दी। इसके अलावा जो अपोजिशन पार्टी थी, जो इन दोनों के खिलाफ थी, उन्होंने भी अपनी तैयारी करनी शुरू कर दी। तो हमें यहाँ पर आ, मतलब एक उसमें शॉर्ट वे में ये देखना है कि उस समय हमारे यहाँ पर क्या सिचुएशन थी, क्या बैकग्राउंड था, किसका फिफ्थ general election का, क्या-क्या ऐसी फीचर्स थी जिसमें कि आ, हमारी जो इंदिरा गांधी थी या सिंडिकेट थे वो किस तरह से इन प्रॉब्लम्स को फेस कर रहे थे। सबसे पहले यहाँ पर हमें देखना है कि इंदिरा गांधी यानी कांग्रेस आर का गठबंधन सीपीआई के साथ में हो गया था। ये एक मिड टर्म इलेक्शन थे जो बहुत एक बोल्ड डिसीजन था। यहाँ पर इंदिरा गांधी को ये लग रहा था कि अगर ये इलेक्शन 71 में हो गए तो शायद जनता जो है वो कांग्रेस आर को वोट दे दे, क्योंकि इसी समय बांग्लादेश क्राइसिस हुआ था और बांग्लादेश क्राइसिस हमें पता है अच्छे से कि इस समय आ, 1971 में हमारा जो वॉर हुआ था वो पाकिस्तान के साथ हुआ था। ईस्ट पाकिस्तान को हटाकर बांग्लादेश को बनाने का मेन जो रिस्पॉन्सिबिलिटी, जो कंट्रीब्यूशन था वो इंदिरा गांधी का ही था। इंदिरा गांधी को पूरी पॉपुलैरिटी और समर्थन सपोर्ट मिल रहा था, इसलिए इंदिरा गांधी ये सिचुएशन हाथ से नहीं जाने देना चाहती थी, इसलिए उन्होंने 72 के बजाय ये इलेक्शन 71 में करवाए, क्योंकि उस समय बांग्लादेश क्राइसिस हुआ था, जिसका पूरा का पूरा श्रेय, कंट्रीब्यूशन, पूरा एप्रिसिएशन किसको मिल रहा था? गांधी को मिल रहा था। उसी समय एक और बात थी कि हर कोई बिलीव किस पर कर रहा था, सबको ये बिलीव था कि कांग्रेस ओ जो है वो ज्यादा सही पार्टी है और ये सबसे पुरानी पार्टी है। कुछ लोग ऐसा कहते थे कि कांग्रेस ओ को ज्यादा वोट मिलेंगे इस general election में, क्योंकि इंदिरा गांधी ने उनको चीट किया है, इंदिरा गांधी उनकी रिस्पेक्ट नहीं कर पाई है। तो ये वाली भी एक जो बात थी, ये जो वेव थी, ये भी India में चल रही थी। इसी के साथ हमें एक और बात याद रखनी है, वो है अपोजिशन पार्टी। सारी की सारी अपोजिशन पार्टी ने जो कि सिंडिकेट और इंदिरा गांधी यानी कांग्रेस ओ और कांग्रेस आर के खिलाफ थी, अगेंस्ट में थी, उन्होंने अपना एक नया कोएलिशन बनाया जिसका नाम उन्होंने रखा ग्रैंड अलायंस। ग्रैंड अलायंस का मतलब होता है बहुत बड़ा एक गठबंधन जिसके अंदर कांग्रेस से अपोज वाले जितने भी पॉलिटिकल पार्टीज है वो इस कैंप में आ सकती है। जैसे कि फोर्थ general election में एसवीडी बना था, उसी तरह से फिफ्थ general election में ग्रैंड अलायंस बना।
ग्रैंड अलायंस का जो मेन स्लोगन था वो था इंदिरा हटाओ। इनका मेन इसी चीज को लेकर अपना फोकस था और ये ये चाहते थे कि अगर आप इंदिरा को ले आए तो वो अपनी मोनोपोली इंडिया में भी दिखाएगी, जिस तरह से उसने अपनी मोनोपोली कांग्रेस में दिखाई है और सिंडिकेट को उन्होंने चीट किया है, इस बात को वो प्रोपागेट कर रही थी। लेकिन दूसरी तरफ इंदिरा गांधी ने 1971 के फिफ्थ general election में अपना स्लोगन क्या रखा, वो था गरीबी हटाओ। उनका मेन जो मुद्दा था वो लेफ्ट विंग को लेकर भी था। उन्होंने कहा कि अगर हमारी पार्टी फिफ्थ general election में जीती तो हम अपना नेक्स्ट प्रोग्राम इंप्लीमेंट करेंगे, और वो प्रोग्राम कौन सा था, टेन पॉइंट्स प्रोग्राम। इस बात को इंट्रोड्यूस करने के लिए, इस बात को प्रोपागेट करने के लिए उन्होंने सेवेंटी वन के इलेक्शन में अपने पूरे एफर्ट्स किए। तो इस तरह से हमने देखा कि फिफ्थ general election का बैकग्राउंड ये था, इसकी फीचर्स ये थी, ये सारी प्रॉब्लम्स थी जो कि इंदिरा गांधी फेस कर रही थी except Bangladesh crisis. Bangladesh crisis से इंदिरा गांधी को पॉपुलैरिटी तो मिली थी, लेकिन इकोनॉमिक हार्डशिप आ गई थी, क्योंकि जब कोई भी वॉर होता है तो इकोनॉमी पर उसका असर जरूर पड़ता है। तो इकोनॉमी उस समय थोड़ी सी क्या हो गई थी, डाउन हो गई थी। तो इस बात का इंदिरा गांधी को थोड़ा डर भी था, क्योंकि मिड टर्म इलेक्शन उन्हीं के कहने पर हुए थे और अब भी अगर कांग्रेस आर नहीं जीतती तो सारा का सारा ब्लेम किसके ऊपर आता, इंदिरा गांधी के ऊपर आता। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे फिफ्थ general election की। ये सारी की सारी प्रॉब्लम्स के बीच में फिफ्थ general election 1971 में हुए, तो इसका कॉन्सिक्वेंसेस जो थे, इसके जो रिजल्ट थे वो क्या रहे होंगे। तो रिजल्ट में हम बात करते हैं कि फिफ्थ general election के अगर हम रिजल्ट देखें तो इतना ड्रामेटिक जो रिजल्ट आए थे, इतना ड्रामेटिक जो वर्डिक्ट आए थे, वो कभी कभी भी फर्स्ट थ्री general election में भी नहीं आए होंगे। और इंदिरा गांधी की इस गवर्नमेंट ने 1971 को वापस से दोहराते हुए इतनी बड़ी विक्ट्री ली कि अकेले इंदिरा गांधी यानी कांग्रेस आर ने 352 सीट्स को जीत लिया और सीपीआई के साथ उसका गठबंधन था। अगर उसको जोड़कर हम देखें तो 375 उन्होंने सीट्स अकेले जीती थी मिलाकर, जबकि बेचारी जो ग्रैंड अलायंस थी उसको सिर्फ 40 ही सीट मिली। तो यहाँ पर बहुत बुरी तरह जो ग्रैंड अलायंस थी वो हारी थी। और इसी के साथ कांग्रेस ओ जो थी वो भी बहुत बुरी तरह हारी थी। मेनली लोगों ने किसको सपोर्ट करा, इंदिरा गांधी की कांग्रेस आर को सपोर्ट करा। जनता बांग्लादेश जो बना था, ईस्ट पाकिस्तान को जो हमने हराया था, उससे इतनी ज्यादा इंस्पायर थी कि कांग्रेस का जो डोमिनेंस था वो वापस से क्या हो गया था, शुरू हो गया था। शुरू कैसे हुआ था, क्योंकि सेंटर में तो गवर्नमेंट आ ही गई थी कांग्रेस की, अब डोमिनेंस स्टेट में भी हो गया था। सारे स्टेट्स में सिर्फ एक ही गवर्नमेंट थी और वो किसकी थी, कांग्रेस की थी।
अब हमें एक ऐसा लीडर मिल गया था जो बहुत स्ट्रांग था, जो कि नेहरू के एक जो वैकेंट पोस्ट है उसको वो फुलफिल कर रहा था। अब हमें लगता था कि इंडिया को चलाने के लिए ऐसा लीडर मिल गया है जो बड़े आराम से इस कंट्री को चला सकता है। इसी के साथ एक जो नई चीज हमारे सामने आई थी इस कॉन्सिक्वेंसेस के बाद, वो थी नेचर। नेचर किसकी? कांग्रेस की। इससे पहले हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि कांग्रेस की जो नेचर थी वो फर्स्ट थ्री general election में नेहरू के टाइम पीरियड में बिल्कुल अलग थी, जो कि 1970 तक रही। लेकिन ये नेचर जो कांग्रेस की थी ये आफ्टर 1970s के बाद बिल्कुल चेंज हो गई। क्यों? क्योंकि 71 में इंदिरा गांधी पूरी मेजोरिटी से जीत गई थी और उन्होंने इतनी ज्यादा पॉपुलैरिटी गेन करी थी कि इससे पहले कभी भी इतने वोट जो थे वो कांग्रेस को नहीं मिले थे। फर्स्ट थ्री general election में नेहरू का जो डोमिनेंस था उसी तरह से वही डोमिनेंस अब किसका आ गया था? इंदिरा गांधी का आ गया था। तो यहाँ पर उनकी नेचर में यानी कांग्रेस की नेचर में क्या-क्या चीज चेंज आई थी। पहली चीज तो ये थी कि मोनोपोली स्टार्ट हो गई थी, किसकी? इंदिरा गांधी की। अकेली लीडर थी, जो वो बोलती थी उसी को ही इंप्लीमेंट करना होता था। यहाँ पर जब मोनोपोली चलेगी तो अपने आप ही क्या आने लगे थे? डिस्प्यूट्स आने लगे थे लगातार मेंबर्स के बीच में, लोगों की ओपिनियंस के बीच में जो एक डिस्प्यूट्स थे वो कांग्रेस के अंदर राइज होने शुरू हो गए थे। तीसरी चीज अगर हम बात करेंगे वो थी टॉलरेंस की कमी, जो हमने टॉलरेंस के बारे में पहले नेचर में देखा था कि किस तरह से, किस तरह से नेहरू की कांग्रेस में टॉलरेंस को पूरा महत्व मिलता था, इंपॉर्टेंस मिलती थी। लेकिन अब कांग्रेस में सहनशीलता बिल्कुल भी नहीं रही थी। जो इंदिरा गांधी थी वो किसी की मतलब इतनी ज्यादा नहीं सुनती थी और अगर कोई उसको अपोज करता था तो उसको लगातार जवाब देना या फिर कांग्रेस से बाहर निकाल देना। अब यहाँ पर कांग्रेस जो थी, जो लेफ्ट विंग से स्टार्ट हुई थी, अब वो किसकी तरफ टिल्ट होने वाली थी, हो रही थी, वो था राइट विंग। अब वो राइट विंग की तरफ टिल्ट हो रही थी, अमीरों की तरफ काम कर रही थी, क्योंकि अमीरों से, रिच फैमिली से उसको पैसा मिल रहा था। उसकी पार्टी जो थी वो लगातार क्या कर रही थी, आ, पैसा जो है वो दे रही थी, जिससे कि उसकी पार्टी चल रही थी। तो इन सारी चीजों के बाद जो कांग्रेस थी वो बिल्कुल चेंज हो गई थी। देखते ही देखते ये ऑर्गेनाइजेशन किसकी तरफ चलने लगा था, वीकनेस की तरफ। ये वीक हो गया था, अंदर से ये वीक था, लेकिन ऊपर से इंदिरा गांधी की वजह से ये जो कांग्रेस आर थी वो जुड़ी हुई थी, लेकिन अंदर से इंटरनली ये बहुत ज्यादा वीक हो रही थी।
जैसे पहले वाली कांग्रेस की नेचर थी, उससे ये बिल्कुल अपोज में थी। तो यहाँ पर आप दो चीज अच्छे से लर्न कर लेना, एक तो फोर्थ और फिफ्थ general election के बीच में कंपैरिजन, और दूसरा जो नेचर हमने कांग्रेस की 1970 से पहले की पढ़ी है और बाद की पढ़ी है, तो आफ्टर और बिफोर 1970s का नेचर ऑफ कांग्रेस, इनका कंपैरिजन भी आपको अच्छे से आना चाहिए। अगर ये दो चीज आपको आ गई तो आपका ये पूरा चैप्टर अच्छे से तैयार हो गया। क्योंकि इस वीडियो में हमने फिफ्थ general election को डीपली पढ़ा है, क्योंकि यही वो general election थे जिसमें कि कांग्रेस ने अपनी पावर को रिस्टोर किया था 352 सीट जीतकर। इससे पहले इतनी सीट कभी भी नहीं आई थी और जिसका गठबंधन सीपीआई के साथ में था, मिलाकर 375 इन्होंने सीट जीती थी। उससे पहले कंडीशन लग रही थी कि कुछ भी हो सकता है, ये सारा बैकग्राउंड था फिफ्थ general election से पहले, लेकिन जीत के बाद लगने लगा था कि हमें एक स्ट्रांग लीडर मिल गया, लेकिन इसी के साथ कांग्रेस की नेचर जो थी वो बिल्कुल चेंज हो गई थी। इंदिरा गांधी ने सिंडिकेट से अपना फ्रीडम ले ली थी। कब ली थी? 1969 में ओपनली ली थी, उससे पहले इंटरनली इनमें डिस्प्यूट्स चल रहा था। तो आपको इस वीडियो से ये सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे, लेकिन ध्यान रखना दोनों का कंपैरिजन फोर्थ और fifth general election plus nature जो कांग्रेस की है 1970 से पहले और बाद की, इन दोनों में कंपैरिजन आपको जरूर लर्न करना है, इनके कॉन्सेप्ट क्लियर करके देखना है।